जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पढ़ जाएं तो आवाज खुलंद करनी पढ़ती है बोल किलब आजाद है तेरे दियूस क्लिक पर मेरे साथ बोल किलब आजाद है तेरे और चाइना में जा करके चाइना के साथ उनकी इन जो हरकतों के खिला बाबाज उठानी चाहिए थी लाग आज़ करकर के चाइना को समझाना चाहिए था नवसकार बोल किलब आजाद है तेरे मैं अभिसार शेर माउराच बोल किलब आजार हैं तेरे में एक नहीं दो नहीं बलकि तीन विशय विशय नमबर एक आखिर क्यों रोई ये माँ विशय नमबर दो चाइना ने पाकिस्तान के प्रती अपनी दोस्ती को निभाते हुए साबित कर दिया है कि वो एक आतंकवादी का भी समर्थन कर सकती है और विशय नमबर तीन जिहां निउस क्लिक की मोहिम रंग लाई क्योंकि अब लोगों में ये बात आग की तरह पहल रही है कि वाकई सत्ता के सामने नतमस्तक मीडिया को बॉयकॉट करने का वक्त आ गया है ये सब हम चर्चा करेंगे मगर उससे पहले आज का पहला विशय है क्या आप जानते हैं कि प्येसेनल की इतिहास में पहली बार हुआ है जब 1.76 लाख करमचारियों को उनका वेतन नहीं मिला है क्या आप जानते हैं कि नरेगा के करमचारियों ने सेक्शन 116.116 और सेक्शन 420 के तहट करीब 150 पुलीस स्टेशन में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी को के खिलाफ मुकदमा दर्श किया है केस फाइल किया है क्योंकि उन्हें भत्ते नहीं मिले हैं पहली बार हुआ ये भी और यहीं नहीं जो स्टाची ओफ यूनिटी भारत की शान थी जिसमें करीब 3000 करोड रुपए लगा उसमें भी कार्म करने वाले मजदूरों को अब तक सालरी नहीं मिली है तीन माईनों से सालरी नहीं मिली है और ये खबर आपको कौन दिखा रहा है नियूस क्लिक ने आपको ये खबर बताई है तीकि गोदी मीडिया पूरी तरह से खामोश है मजदूरों, किसानों, युवाओं की समस्याओं को लेकर वागर सबसे पहले B.S.N.L. में काम करने वाली इस महिला की रुदाली को देखिए तो देखा आपने कितनी बेबस है ये महिला मैं जानता हूँ कि सरकार ने ये का है कि होली से पहले हम सभी को सालरीज दे देंगे सवाल वो नहीं है दोस्तो सवाल ये है कि आखिर मामला यहां तक आया क्यों कहीं ऐसा तो नहीं कि मित्रों का साथ और मित्रों का विकास के चक्कर में आपने PSU's को बरबाद कर दिया जो पबलिक सेक्टर यूनिट्स हैं उसे पूरी तरह से बरबाद कर दिया चाहे PSNL हो या ONGC हर जगा हमारे PSU's बलीड क्यों कर रहे हैं उनका रखत रिसाव क्यों हो रहा है ये सवाल क्या पूछा नहीं जाना चाहिए और तब तब आपको जवाब मिलेगा इस मा के आशों का दोस्तो आब हम रुख करना चाहेंगे आज की दूसरी बड़ी खबर का खबर ये है कि चाइना ने सैंतराज सुरक्षा परिशद में मसूद अजहर को आतंकवादी बताने की उसे आतंकवादी ग्लोबल आतंकवादी घोशित किये जाने की भारत की कोशिशों पर एक तरह से अंकुष डाल दिया है ये मामला च्छे महिने के लिए मुल्तवी हो गया है ये चीज मुझे हैरत में नहीं डालती है दोस्तों आखिर क्यों हैरत में डाले है क्योंकि चाइना और पाकिस्तान बहुत मस्बूत दोस्त हैं और चाइना ने ये साबित कर दिया है कि वो एक आतंकवादी का साथ देने को तैयार है म Yukर क्या हमारी तैयारी पूरी थी दोस्तों तो मैं आप के सामने सिलसलेवार तरीके से कुछ तत्यों को पेश करना चाहूंगा जो ये ऽशाबित करेगा कि विदेश नीती के मोर्चे पर और सामरिक नीती के मोर्चे पर भारत किस तरह की गलतियां करते रहा सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि 73 दिनों तक चले डोकलाम टकराव के बाद हुआ क्या जैसे कि आप जानते ही कि डोकलाम में भारत और शीन की सेनाय आमने सामने आ गई थी उन पे छिटपुट संघर्ष चल रहा था टकराव नहीं कहूंगा छिटपुट संघर्ष चल रहा था और वो संघर्ष बड़ा हो सकता था और प्रधामंत्री नरेंद्र मोदी ये नहीं चाहते थे कि 2019 से पहले शाइना के साथ सैनिक टकराव हो क्यूंकि अगर शाइना के साथ सैनिक टकराव होता तो आप जानते हैं कि 1962 में क्या हुआ था और 1962 के बाद अब तक शाइना की सेना जो है उसमें लगातार बढ़ुत्री आ रही है शाइना भारत की सीमा से लगे हुए तमाम जितने भी देश हैं या अपने इंफरस्ट्रक्चर को लगातार मजबूत करता आ रहा है शाहे डोकलाम हो शाहे टिबेट हो अपने इंफरस् हुआ कि भारत और चाइना के बीच गोर कीजेगा इस बात पर वुहान सम्मेलन हुआ अनौपचारिक वुहान सम्मेलन जहां भारत और चाइना के बीच चाइना इंडिया प्लस चाइना इंडिया प्लस की पॉलसी को जन्म दिया गया जिसमें दोनों देशों के बीच ही नह व्यापारिक संबंधों को बेहतर करने के लिए दोस्तों नीव रखी गई मगर हुआ क्या दोस्तों जब ये वुहान समिट चल रहा था इस दौरान दो चीजे हुई सबसे पहली बात भारत ने मसूद अजहर को लेकर चाइना पर दबाव डालना बंद कर दिया क्यों? क्योंकि भारत ऐसा कोई मुद्दा नहीं छेड़ना चाहता था जिससे दोनों देशों के बीच तनाव एक बार फिर हो डोकलाम में संघर्ष फिर शुरू हो जाए लिहाजा फूंक फूंक कर कदम रख रहे थे मोदी तो इस पूरे वक्त में मसूद अजहर को लेकर किसी भी तरह की कोई मंत्रनाय नहीं हुई भारत और चाइना के बीच जबकि वोहान समिट चल रहा था काईदे से आपको कोशिश करनी चाहिए थी यह प्रयास करना चाहिए था कि आप चाहिना पर दबाब डालती मगर ऐसा आपने नहीं किया यही नहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि सिंगपॉर में शंगरीला डायलोग हुआ शंगरीला डायलोग और यहां पर प्रधानमंत्री मोधी ने कहा कि इंडिया पैसिफिक थिएटर जो है या इंडिया पैसिफिक साजेदारी जो है उसका मकसद किसी देश को टार्गेट करना नहीं है और किसी देश से मतलब था चाइना सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा इंडिया पैसिफिक थेटर है क्या आपको समझता होगा दरसल जापान, आस्ट्रेलिया, अमरीका, भारत ये जो पूरा इंडिया पैसिफिक का इलाका है न प्रशंत महासागर का जो इलाका है यहाँ पर तमाम प्रजातान्तरिक देशों के बीच साजwayदारी कायम करना ताकि चीन के प्रभाव को कम किया जाए ठीक है चीन के प्रभाव को कम किया जाए मगर वुहाण समझ से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी इतना घबराए हुए थे कि उन्होंने शंग्रीला में जाकर ये कह दिया कि सहाब इंडिया पैसिफिक जो इनिशेटिव है या इंडिया पैसिफिक साझेदारी है उसका मकसद चाइना को टार्गेट करना नहीं है अरे भाई उसका मकसद चाइना को ही टार्गेट करना था क्यों क्योंकि चाइना लगातार अपनी ताकत का इस्तमाल कर रहा था और अपनी जो व्यापारिक शमता था या सैनिक शमता था उसके जरिये उसकी तादागीरी बनी हुई थी ये इमेशेटिव इंडिया पैसिफिक सम्मेलन जो है वो 2007 से उसकी नीव रखी जा रही थी इसका मकसद ये था कि इस पूरे इलाके में ऐसी सामरिक विवस्था कायम की जाए जिससे चाइना पर दबाव बनाया जाए देखे हर चीज का समाधान युद्ध नहीं होता है आप सोचिए अगर भारत जपान अमरीका आस्ट्रेलिया और ये पूरे इंडिया पैसिफिक शेत्र में जो तमाम देश हैं जब वो एक साथ आएंगे तो चाइना पर कितना दबाव बनेगा मगर भारत ने क्या किया पहले तो जो वुहान समिट हुआ उसके जरीए आपने मौलाना मसूद अजर को लेके चाइना पर दबावनी बनाया फिर जब शंग्रीला समिट हुआ या शंग्रीला डायलोग हुआ वहाँ जाकर आप कहते हैं कि साथ चाइना को निशाना बनाना म मेरा मकसद नहीं है वहाँ पर आप नर्म पड़ गए तो मैं यही तो पूछना चाहता हूं आपसे अगर चाइना आज की तारीक में पाकिस्तान का समर्थन कर रहा है तो आप इतने अरसे तक चाइना के साथ नर्म क्यों थे मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि चाइना के सामने आप मतमस्तक हो गए आप चाइना के सामने नर्म क्यों थे और यह सवाल क्यों नहीं उठाए जाएंगे दोस्तों एक अर्से से मैं foreign affairs cover करता रहा हूँ और मुझे पता है कि foreign policy या diplomacy जो होती है न वो तालमेल बिठाने का खेल होता है यानि कि हर चीज छाती ठोक कर 56 इंच की छाती बटा कर जो है वो काम नहीं होता है उसके लिए जरूरी है कि आपको फूंपूंप कर कदम रखना होता है मगर इस सरकार की problem यह है कि इनकी सारी नीतियां जो बनाई जाती है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को देखकर बनाई जाती है ऐसा नहीं होता है दोस्तों आपको तालमेल बिठाना पड़ेगा यह आप नहीं कर रहे हैं और अब मैं बात करना चाहूँगा तीसरे मुद्दे की boycott गोधी मीडिया आपको याद होगा इसी तरह से बोल किलब आजाद हैं तेरे में मैंने आपके सामने विशय रखा था कि हमें गोधी मीडिया को क्यों boycott करना चाहिए क्यों news channels में opposition को अपने प्रवक्ताओं को भेजना बंद करना चाहिए क्योंकि ये news channels हमारे समाज में नफरत पहला रहे हैं ये news channels सिर्फ मोधी मोधी करते हैं और यहां opposition के जाने से कोई फाइदा नहीं होने वाला है याद है आपको कारिकरम उसके छोटी सी जलकी देखिए सवाल नंबर एक जो मीडिया को पूछना चाहिए था मगर शौदा फरवरी को पुलवामा की वो शहादत होई थी और अब तक किसी news channel ने इस मुद्दे को लेकर सरकार को कट घरे में खड़ा नहीं किया और वो सवाल आपके सामने ये है कि आखिर 300 से 300 किलो ग्राम लेकर वो आतंकवादी हमारे सैनिकों के पास पहुँचा कैसे मुद्दा नंबर दो जो हमारे news channels अब भी ने उठा रहे है यहाँ पर सवाल ये कि ये एक बहुत बड़ा intelligence failure था आखिर news channels ये सवाल क्यों ने उठा रहे हैं कि बखतर बंद गाडियों में उन सैनिकों को जाना चाहिए था मगर उन्हें आम बसस में भेजा गया तो इस का परिणाम ये हुआ दोस्तों कि कल से लगातार boycott गोधी मीडिया ट्रेंड कर रहा है ट्विटर पे और हमारा कारक्रम जो है वो इस trend में सबसे उपर है यही कारक्रम जिसकी जलकी आपने अभी अभी देखी यही नहीं मेरे इस कारक्रम के आने के बाद तेजस्वी यादव ने तमाम विपक्षी दल को एक letter लिखा यह letter जो आप इस वक्षी स्क्रीन पर देख रहे हैं कि boycott कीजे news channels को क्योंकि यह हमारी आवाज नहीं सुनते क्योंकि हमारा मानना है कि जब मीडिया सत्ता में बैठी ताकतवर पार्टी से सवाल नहीं करती है तो वो अपना काम नहीं कर रही है और जब तक वो अपना ये काम नहीं करेगी तब तक उसे देखने का कोई फाइदा नहीं है मगर जानते हैं आप दोस्तों आज सुबह हुआ मैं उस पत्रकार का नाम ने लेना चाहूँगा ये पत्रकार मुकेश अंबानी के चैनल में काम करते हैं मेरे बहुत अच्छे दोस्त है इन्होंने अपना एक कारकरम किया कि जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जनता के साथ संबाद कर ही रहे हैं चाहे वो अपनी चुनावी भाषण हो या मन की बात हो तो उन्हें क्या जरूरत है प्रेस कॉन्फरेंस करने के बहुत अजीव हो गरीब बात है दोस्तों क्यूंकि जब पत्रकार ही प्रेस कॉंफरेंस ना चाहे वो सवाल ना पूछे देखिए जब प्रधान मंत्री मन की बात करते हैं या चुनावी भाशन देते हैं वो वान वे ट्राफिक है मगर जब आप press conference करते हैं तो आपकी जवाब देही बढ़ जाती है मनमोवन सिंग press conference करते थे इसलिए उनकी जवाब देही तै की थी उस वक्त के news channels ने तब ही हमने Congress से तीखे और तल्क सवाल किये थे और दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कुछ दिनों पहले All India Radio का एक कारक्रम हो रहा था जश्ट बनाया जा रहा था मन की बात का कि मन के बात के तीन साल हो गए है और वहाँ एक और पत्रकार ने एक और पत्रकार ने ये कहा था और इत्तिफाकन वो इसी चैनल से थे कि सहाब प्रधानमंत्री मन की बात तो करती है तो अब विपक्ष को ये आलोशना नहीं करनी चाहिए कि वो सवालों के जबाब नहीं देते आप देख रहे हैं दोस्तों क्या हो रहा है जब आप सत्ता पक्ष को ये छूट देते हैं कि वो आपके सवालों का जवाब नहीं दे तब इस तरह की घटनाएं होती हैं जैसे कि आपने कारकरम की शुरुआत में देखा BSNL के करमचारियों को पैसे नहीं मिलते भारत का गौरफ स्टाश्यू फो यूनिटी के करमचारियों को मजदूरों को पैसे नहीं मिलते नरेगा के करमचारियों को भत्ता नहीं मिलता तब ऐसा होता है जब गोधी मीडिया सवाल पूछना भूल जाए खेर अगर हम अपनी जम्मदारी को समझते हैं नीوسक्लिक अपनी जम्मदारी को समझता है और यही वजगा है यह सवाल लगातार पूछते रहेंगे अबिसार शर्मा को दीजे अजासत और मेरी आप सबसे अपील कि आप इस कारेकर्म को लाइक और शेयर करें और ज्यादा से ज्यादा लोग उन तक पहुंच रहें और अभी सार शर्मा को दीजिये जासत नमस्कार